Afghani malai seekh gravy की रेसिपी बनाते हैं आज, जो बनेगी बहुत ही क्रीमी, मज़ेदार और एकदम रिच फ्लेवर वाली। ये रेसिपी बनाने के लिए सबसे पहले चिकन मलाई सीख को बनाकर रेडी करते हैं। इसके लिए चॉपर में लेंगे एक मीडियम साइज़ की प्याज मोटी चॉप की हुई, 4 से 5 हरी मिर्च ले लेते हैं मोटी चॉप की हुई। चॉपर को चलाकर हरी मिर्च और प्याज को पहले चॉप कर लेते हैं। ये चॉप हो जाए इसके बाद आधा किलो चिकन का कीमा डाल देंगे। इसकी जगह पर आप बोनलेस चिकन भी डाल सकते हैं। एक बड़ा चम्मच इसमें आप डालेंगे Chili Flakes, एक चम्मच डालते हैं ज़ीरे का पाउडर, एक चम्मच डालेंगे गरम मसाले का पाउडर। इसमें मैं 1/4 कप Bread Crumbs डाल रही हूँ ताकि जो भी नमी हो कीमे में वो सारी अब्जॉर्ब हो जाए। इसे डालने से सीख का शेप बिगड़ेगा नहीं, बहुत अच्छे शेप में सीख बनकर रेडी होगी। एक बड़ा चम्मच भरकर डाल देंगे Fresh Cream. नमक अपने टेस्ट के हिसाब से डाल देंगे और चॉपर को घुमा लेते हैं। अच्छी तरह से सारी चीज़ों को मिक्स कर लेना है। आप चाहें तो ये सारी चीज़ें मिक्सर ग्राइंडर में भी मिक्स कर सकते हैं। अब चिकन के कीमे को एक बोल में निकाल लेंगे। इसमें थोड़े से बारीक कटे हुए धनिया और पुदीने के पत्ते ऐड कर लेते हैं। एक बड़ा चम्मच भरकर डालेंगे अदरक लहसुन का पेस्ट। अच्छी तरह से सारी चीज़ों को मिक्स कर लेते हैं। सारी चीज़ें मिक्स हो जाए इसके बाद हमें इसकी सीख बनाना है। ये पेंसिल मैं ले रही हूँ सीख बनाने के लिए। अगर आपके पास मोटी स्कूअर स्टिक है तो आप उस पर भी ये सीख बना सकते हैं। तो पेंसिल और हाथों पर तेल लगाकर ये सीख को बना लेंगे। इस तरह से सारी सीख रेडी कर लेंगे। आप थोड़ा सा तेल डाल लेंगे पैन में और सारी सीख यहाँ पर रख देते हैं। मीडियम फ्लेम पर सीख पर अच्छी तरह से गोल्डन कलर आ जाए तब तक सारी सीख को फ्राई कर लेंगे। सारी मलाई चिकन सीख फ्राई होकर रेडी हो जाए इसके बाद ये सारी सीख निकाल लेंगे। ये सीख को साइड में रख लेते हैं। अब ग्रेवी बनाने के लिए 3 बड़े चम्मच भरकर तेल ले लेते हैं पैन में। इसमें डालेंगे एक बड़ी प्याज मोटी चॉप की हुई, 10 से 12 डाल लेंगे काजू, हरी मिर्च डाल लेंगे 4 से 5। अब मीडियम फ्लेम पर सारी चीज़ों को चलाते हुए फ्राई कर लेंगे। प्याज का रंग गुलाबी हो जाए और ये अच्छी सी सॉफ्ट हो जाए तब तक इसे फ्राई कर लेते हैं। इसमें थोड़े से धनिया के पत्ते ऐड कर लेते हैं डंडियों के साथ। बस अब आधे मिनट के लिए सारी चीज़ों को मिक्स कर लेंगे। धनिया के पत्ते सॉफ्ट हो जाए तब तक इसे पका लेना है। अब इसे ठंडा कर लेते हैं और ग्राइंडिंग जार में इसे निकाल लेंगे। थोड़ा सा पानी ऐड करके ये मसाले को ग्राइंड कर लेंगे और इसका एक पेस्ट बना लेंगे। ग्रेवी के लिए पेस्ट बनकर रेडी हो गया है। अब ग्रेवी बनाने के लिए 2 बड़े चम्मच भरकर तेल लेंगे। 2 बड़े चम्मच भरकर बटर भी इसमें डाल देते हैं। बटर मेल्ट हो जाए मीडियम फ्लेम पर तब इसमें डाल देंगे 3 से 4 हरी इलायची, 4 से 5 डाल लेते हैं लौंग। अदरक लहसुन का पेस्ट इसमें डाल देते हैं 2 बड़े चम्मच भरकर। मीडियम फ्लेम पर अदरक लहसुन के पेस्ट को चलाते हुए पका लेंगे। अदरक लहसुन का कच्चापन चला जाए इसके बाद जो मसाला हमने रेडी किया हुआ है ये इसमें डाल देते हैं। मसाले के साथ ही मैं ग्राइंडर को धोकर थोड़ा सा पानी इसमें डाल रही हूँ ताकि भूनने पर मसाले जले नहीं। साथ ही इसके डालते हैं पाउडर मसाले में आधा चम्मच सफ़ेद मिर्च का पाउडर, आधा चम्मच डालेंगे काली मिर्चों का पाउडर, 1 चम्मच डालते हैं ज़ीरे का पाउडर, 1 चम्मच डालेंगे चाट मसाला, आधा चम्मच डाल लेते हैं गरम मसाले का पाउडर। बस इतने ही पाउडर मसालों के साथ मसाले को चलाते हुए भून लेना है। 2 से 3 मिनट के लिए मीडियम फ्लेम पर मसालों को भून लेते हैं। अब फ्लेम को एकदम लो कर लेंगे और आधा कप इसमें डाल लेंगे फेंटा हुआ दही। नमक ऐड कर लेते हैं ग्रेवी के हिसाब का। दही को लो फ्लेम पर सारे मसाले के साथ मिक्स कर लेते हैं। जैसे ही दही मिक्स हो जाए सारे मसालों के साथ, इसे ढक देंगे। ढककर लो फ्लेम पर मसालों को पका लेंगे 4 से 5 मिनट के लिए। लो फ्लेम पर पकने से मसाले जलेंगे नहीं और सारा रोगन भी ऊपर आ जाएगा। ढक्कन हटाने के बाद इसमें फ्राई की हुई सीख डाल लेते हैं। साथ ही इसके थोड़ी सी क्रश की हुई कसूरी मेथी भी डाल देंगे। अच्छी तरह से सारी चीज़ों को अब मिक्स कर लेते हैं। सारी चीज़ें अच्छी तरह से मिक्स हो जाए, इसके बाद इसमें आधा कप Fresh Cream डाल देंगे। Fresh Cream डाल के इसे अच्छी तरह से मिक्स कर लेते हैं। अब ढक्कन लगा देंगे। 5 से 6 मिनट के लिए ग्रेवी को पक जाने देते हैं मीडियम टू लो फ्लेम पर। मलाई सीख अच्छी तरह से अफगानी ग्रेवी में पक जाए, इसके बाद ढक्कन हटा लेंगे। आधे नींबू का रस निचोड़ लेंगे इसमें। अब थोड़े से बारीक चॉप किए हुए धनिया के पत्ते ऐड कर लेते हैं। मिक्स कर लेंगे मीडियम फ्लेम पर सारी चीज़ों को। फ्लेम बंद कर देंगे और अफगानी मलाई चिकन सीख की ग्रेवी बनकर रेडी हो गई है। इसे आप पराठा, नान, तंदूरी रोटी के साथ सर्व कर लीजिए।